नमस्ते साथियों, स्वागत है StudyGram चैनल में। आज हम हिंदी के गद्य साहित्य की अन्य विधा जीवनी पर चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में आत्मकथा व दलित आत्मकथा पर महत्वपूर्ण विषय में बात की थी, तो चलिए अभी देखते हैं जीवनी के महत्वपूर्ण लेखक कौन कौन से हैं। तो हिंदी के जो प्रमुख जीवनियाँ और लेखक इस प्रकार से हैं। सबसे पहले हैं गोपाल शर्मा शास्त्री, अट्ठारह सौ इक्यासी में दयानंद दिग्विजय नामक जीवनी लिखी थी। बाबू राधा कृष्ण दास ने 1904 ईस्वी में भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र का जीवन चरित्र लिखा था 1904 ईस्वी में। ये प्रकाशन वर्ष भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है, कभी कभी प्रकाशन वर्ष भी पूछा जा सकता है कि भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र का जीवन चरित्र कब लिखा गया था, दयानंद दिग्विजय का जीवन जो जीवनी कब लिखा गया, तो इस प्रकार के जो प्रकाशन वर्ष भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। शिवनंदन का जो है वो भी उन्होंने जो जीवनी हरिश्चंद्र पर लिखी थी 1905 में। रामचंद्र शुक्ल ने 1913 में बाबू राधा कृष्णदास पर जीवनी लिखी थी। घनश्याम दास बिरला 1940 में बापू नामक जीवनी लिखी थी। बापू नामक जीवनी प्रत्येक एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसलिए प्रश्न अपने आप में महत्वपूर्ण बन जाता है। अगला है सुशीला नायर का उन्नीस सौ उनचास में बापू के कारावास की कहानी नामक जीवनी लिखी है। अगला है ब्रज रत्न दास ने उन्नीस सौ अड़तालीस ने उन्नीस सौ अड़तालीस में भारतेंदु हरिश्चंद्र पर जीवनी लिखी है। तो इसमें आप देखेंगे जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जो जीवनी है दो लोगों ने लिखी है, एक बाबू राधा कृष्ण दास ने और कौन लिखा है ब्रज रतन दास ने। तो इस प्रकार से दो जीवनी इनकी महत्वपूर्ण मानी गई हैं। अगला है रामचंद्र वर्मा ने उन्नीस सौ उन्नीस में महात्मा गांधी पर नामक जीवनी लिखा है। किसने लिखा है? रामचंद्र वर्मा ने। अगला है मन्मथ गुप्त ने मन्मथ नाथ गुप्त ने 1938 ईस्वी में चंद्रशेखर आजाद पर नामक जीवनी लिखा है। रामवृक्ष बेनीपुरी ने उन्नीस सौ इक्यावन में जयप्रकाश नारायण पर जीवनी लिखा है। बलराज मधोक ने उन्नीस सौ अट्ठावन में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पर जीवनी लिखा गया है। राहुल सांकृत्यायन ने उन्नीस सौ चौवन में जो पाश्चात्य जो लेखक उस पर भी उन्होंने जीवनियाँ लिखी है राहुल सांकृत्यायन ने। तो कौन कौन से? स्टालिन है, कार्ल मार्क्स है, लेनिन है, माओ त्से-तुंग। तो ये सभी जो हैं पाश्चात्य लेखक हैं, तो इस पर भी उन्होंने जीवनी लिखी है राहुल सांकृत्यायन ने। तो कब लिखा है? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। अगला देखते हैं कि ऋषि जैमिनी कौशिक बरुआ ने 1960 में माखनलाल चतुर्वेदी नामक जीवनी लिखी है। प्रश्न ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि माखनलाल चतुर्वेदी जी का जो जीवनी किसने लिखा है? तो ऋषि जैमिनी कौशिक बरुआ ने 1960 ईस्वी में लिखा है। अगला देखते हैं जैनेन्द्र ने उन्नीस सौ अड़सठ में अकाल पुरुष गांधी नामक जीवनी लिखी है। ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण बन सकता है, अकाल पुरुष गांधी जीवनी किसने लिखी है? तो जैनेन्द्र ने। हंसराज रबर उन्नीस सौ उन्यासी योद्धा संन्यासी विवेकानंद पर जीवनी लिखी है। डॉक्टर शिव प्रसाद सिंह ने उन्नीस सौ बहत्तर में उत्तर योगी श्री अरविंद नामक जीवनी लिखी है। अमृतलाल नागर ने चैतन्य महाप्रभु पर 1975 में जीवनी लिखा है। घनश्याम दास बिरला ने मेरे जीवन में 1975 में नामक जीवनी लिखी है। तो देखेंगे आप घनश्याम दास जो बिरला है नामक दो जीवनियाँ लिखी हैं, एक मेरे जीवन में एक बापू। तो ये दोनों इनके जो जीवनी बहुत ही महत्वपूर्ण है घनश्याम दास बिरला का। अगला देखते हैं चंद्रशेखर शुक्ल ने उन्नीस में आचार्य रामचंद्र शुक्ल पे जीवन और कृतित्व नामक की जीवनी लिखी है। किसने लिखा है? चंद्रशेखर शुक्ल ने।
अगला है डॉक्टर रघुवंश ने उन्नीस सौ पचासी में मानव पुत्र ईसा मतलब जीवन और दर्शन के आधार बना करके डॉक्टर रघुवंश ने मानव पुत्र ईसा का जीवन जीवनी लिखा गया है। रामविलास शर्मा ने उन्नीस सौ छियासी में मार्क्स ट्रॉट्स्की और एशियाई समाज पर नामक जीवनी लिखा है। ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण है कि मार्क्स ट्रॉट्स्की और एशियाई समाज का जीवनी किसने लिखा है, तो रामविलास शर्मा ने। अगर इसमें राहुल सांकृत्यायन का भी ऐसे कंफ्यूज करने के पूछा जा सकता है तो मार्क्स मार्क्स ने रामविलास शर्मा ने भी लिखा है, लेकिन इसमें आप देखेंगे तो राहुल सांकृत्यायन ने भी किस पे लिखा है, कार्ल मार्क्स पे लिखा है। तो ये दोनों ही क्या है, जीवनी महत्वपूर्ण। अगर कार्ल मार्क्स का पूछ रहा है तो राहुल सांकृत्यायन भी हो जाएगा और रामविलास शर्मा का भी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। लेकिन इन्होंने जो मार्क्स पे लिखा है वो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में लिखा है और राहुल सांकृत्यायन ने उन्नीस सौ चौवन ईस्वी पर नामक जीवनी लिखी है। अगला देखते हैं रामनिवास जाजू ने उन्नीस सौ छियासी में मरुभूमि का वह मेघ यानी घनश्याम घनश्याम दास बिरला नामक आधार पर बना करके यह मरुभूमि का वह मेघ नामक जीवनी लिखा है रामनिवास जाजू ने। अगला देखते हैं शिवरानी देवी उन्नीस सौ चौवालीस में प्रेमचंद घर में नामक जीवनी लिखी है। अगर ये, ये प्रश्न आपका जो है एन टी सिलेबस में भी दिया है प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी का, तो इसलिए ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण बनता है कि प्रेमचंद घर में नामक जीवनी किसने लिखा है, तो शिवरानी देवी उनकी पत्नी ने लिखा है। अगला अमृत राय ने उन्नीस सौ बासठ में कलम का सिपाही नामक जीवनी लिखा है, ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण है। मदन गोपाल ने कलम का मजदूर उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में नामक जीवनी लिखा है। अगला है भगवती प्रसाद सिंह ने उन्नीस सौ अड़सठ में मनीषी की लोक यात्रा नामक जीवनी लिखा है। चलिए अगला देख लेते हैं कि रामविलास शर्मा ने उन्नीस सौ उनहत्तर में निराला के साहित्य साधना पर नामक जीवनी लिखा है। विष्णु प्रभाकर ने उन्नीस सौ चौहत्तर में आवारा मसीहा शरद चंद्र पर नामक जीवनी लिखा है। आवारा मसीहा आपका एन टी एस सिलेबस में भी दिया है हिंदी का। अगला है शांति जोशी ने 1970 में सुमित्रानंद पंत जीवन और साहित्य पर नामक जीवनी लिखा है शांति जोशी ने। अगला है शिव सागर मिश्र ने उन्नीस सौ इक्यासी में दिनकर एक सहज पुरुष पर जीवनी लिखा है। शोभाकांत ने उन्नीस सौ इक्यानवे बाबूजी यानी नागार्जुन को आधार बनाकर शोभाकांत ने जीवनी लिखा है। विष्णु चंद्र शर्मा ने उन्नीस सौ छिहत्तर में अग्नि सेतु नजरुल इस्लाम पर आधार बनाकर अग्नि सेतु नामक जीवनी लिखा है। जगदीश चंद्र माथुर ने जिन्होंने जीना जाना नामक जीवनी लिखा है उन्नीस सौ इकहत्तर में। तेज बहादुर चौधरी ने उन्नीस सौ पचासी में मेरे बड़े भाई शमशेर जी नामक जीवनी लिखा है। कमला सांकृत्यायन ने उन्नीस सौ पंचानवे में महामानव पंडित महापंडित राहुल सांकृत्यायन को आधार बनाकर कमला सांकृत्यायन ने उन्नीस सौ पंचानवे में नामक जीवनी लिखा है। अगला है विष्णु चंद्र शर्मा ने उन्नीस सौ सत्तानवे में समय साम्यवादी राहुल सांकृत्यायन को आधार बनाकर समय साम्यवादी नामक जीवनी उन्नीस सौ सत्तानवे में लिखा है। प्रतिभा अग्रवाल ने उन्नीस सौ सत्तानवे प्यारे हरिश्चंद्र नामक जीवनी लिखा है।
सुलोचना रागे ने उन्नीस सौ संतानवे रागे राघव पर एक अतरंग परिचय लिखा है। किसने लिखा है? तो सुलोचना रागे ने। मदन मोहन ठाकुर ने उन्नीस सौ निन्यानवे राजेंद्र यादव पर नामक जीवनी लिखा है। बिंदु अग्रवाल ने उन्नीस सौ निन्यानवे में स्मृति के झरोखे से जो महात्मा भारत भूषण अग्रवाल को आधार बनाकर स्मृति के झरोखे नामक जीवनी लिखा है उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगला ज्ञानचंद्र जैन ने उन्नीस सौ निन्यानवे में कथा शेष यानी अमृतलाल नागर को आधार बनाकर कथा शेष नामक जीवनी लिखा है ज्ञान ज्ञान चंद्र जैन ने उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में। अगला है महिमा मेहता ने दो हज़ार तीन में उत्सव पुरुष यानी नरेश मेहता पर जीवनी लिखा है। अगला है कुमुद नागर ने दो हज़ार छः छः में वट वृक्ष की जो छाया अमृतलाल नागर को आधार बनाकर वट वृक्ष की छाया नामक जीवनी लिखा है। किसने लिखा है? कुमुद नागर ने 2006 में। अगला ज्ञानचंद्र जैन ने 2004 में भारतेंदु हरिश्चंद्र एक व्यक्तित्व चरित्र नामक जीवनी लिखा है। किसने लिखा है? ज्ञानचंद्र जैन ने उनके व्यक्तित्व चरित्र पर। अगला गायत्री कमलेश्वर ने 2005 में कमलेश्वर यानी मेरे हमसफर नामक जीवनी लिखा है। कृष्ण बिहारी मिश्र ने 2005 में कल्पतरु की उत्सव लीला यानी रामकृष्ण परमहंस को आधार बनाकर 2005 में नामक जीवनी लिखा है। अगला है विजय बहादुर मिश्र ने आलोचक का स्वदेश 2008 में नामक जीवनी लिखा है। नरेंद्र मोहन ने मंटो जिंदा है 2012 में नामक जीवनी लिखा है। पुरुषोत्तम अग्रवाल ने 2012 में कोलाज यानी अशोक वाजपेयी को आधार बनाकर कोलाज नामक जीवनी लिखा गया है। अखिलेश ने 2011 में मकबूल नामक जीवनी लिखा है। रामकमल राय ने उन्नीस सौ छियासी में शिखर से सागर तक यानी अज्ञेय को आधार बनाकर शिखर से सागर तक नामक उन्नीस सौ छियासी में यह जीवनी लिखा है। हिंदी के अब आगे देखते हैं हिंदी के जो प्रथम जीवनीकार गोपाल शर्मा शास्त्री माने जाते हैं। प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी के जो प्रथम जीवनीकार कौन है, तो गोपाल शर्मा शास्त्री है। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।